मुरली हमेशा की तरह सोन पापड़ी को बनाकर अपनी टोकरी में रखकर बेचने के लिए चला जाता है। एक जगह पेड़ के नीचे अपनी टोकरी को रखकर सोन पापड़ी की आवाज़ लगाने लगता है।
आया रे सोन पापड़ी वाला आया रे, पीली पीली रंग बिरंगी सोन पापड़ी लाया रे।
मुरली जिस पेड़ के नीचे अपनी सोन पापड़ी बेच रहा होता है उसी पेड़ के ऊपर एक चुड़ैल सो रही होती है और मुरली की आवाज़ सुनकर वो चुड़ैल जग जाती है और मुरली की आवाज़ से बहुत सारे बच्चे वहाँ पर आ जाते हैं।
मुरली भैया, मुरली भैया, हमें सोन पापड़ी दो ना। ठीक है ठीक है, मैं अभी सभी को एक एक करके सोन पापड़ी देता हूँ।
चुड़ैल उन बच्चों को सोन पापड़ी खाते हुए स्वाद से देख रही होती है।
हम्म, ये सभी बच्चे इतना स्वाद, ऐसी रंग बिरंगी कौन सी चीज खा और बार बार खाने के लिए मांग रहे हैं। आ, और तो और इसमें तो हम्म, उसमें से इतनी अच्छी खुशबू भी आ रही है।
तभी एक बच्चा मुरली से कहता है,
या आपकी रंग बिरंगी सोन पापड़ी खाकर मजा ही आ गया। हम्म, आ।
अच्छा, तो ये बच्चे सोन पापड़ी खा रहे हैं।
तभी चुड़ैल के बच्चे देखते हैं मुरली की टोकरी में थोड़ी सी सोन पापड़ी बची है।
माँ, माँ, हमें भी सोन पापड़ी लाकर दो ना, उसकी टोकरी में सिर्फ थोड़ी सी सोन पापड़ी बची है।
इससे पहले कि उस आदमी की सोन पापड़ी खत्म हो जाए, मैं उसकी नजर बचाकर सोन पापड़ी ले आती हूँ।
फिर चुड़ैल अपने बच्चों से कहती है,
ठीक है ठीक है, मैं अभी तुम्हें सोन पापड़ी लाकर देती हूँ।
चुड़ैल मुरली की टोकरी में पड़ी सोन पापड़ी को थोड़ी सी खा लेती है और चुरा लेती है।
अरे वाह, ये तो बड़ी अच्छी सोन पापड़ी है। मैंने आज से पहले ऐसी सोन पापड़ी कभी नहीं खाई।
और चुड़ैल अपने बच्चों को भी खिला देती है।
हम्म, आहा, अरे वाह वाह, ये तो बड़ी अच्छी सोन पापड़ी है, खाकर मजा ही आ गया। आहा, माँ थोड़ी सी सोन पापड़ी और लाकर दो ना।
फिर चुड़ैल टोकरी में सोन पापड़ी देखती है तो उसकी टोकरी में कुछ भी सोन पापड़ी नहीं होती है।
अरे इस आदमी की टोकरी में तो एक भी सोन पापड़ी नहीं बची।
मुरली शाम होते ही अपने घर चला जाता है।
अरे अरे अरे, ये आदमी तो अपने घर जा रहा है। इसकी सोन पापड़ी इतनी अच्छी और स्वादिष्ट है कि बस खाकर मजा ही आ गया। आह, अगर ये आदमी घर चला गया तो मुझे उसके घर का पता कैसे चलेगा? मैं इसकी सोन पापड़ी अपने बच्चों को कैसे खिला पाऊंगी? इससे पहले कि ये आदमी अपने घर जाए, मैं इसके पीछे पीछे जाकर इसका घर देख लूंगी और फिर रोज मैं इसके घर से सोन पापड़ी लाकर मैं और मेरे बच्चे खाया करेंगे।
और चुड़ैल को मुरली का घर का पता चल जाता है। चुड़ैल हर रोज सोन पापड़ी की चोरी करने लग जाती है। एक रात मुरली और उसकी पत्नी सो रही होते हैं, तभी वहाँ पर सोन पापड़ी चुराने के लिए चुड़ैल आ जाती है।
चुड़ैल, ये तो चुड़ैल है और ये हमारी सोन पापड़ी चुरा कर ले जाती है। उठो जी, अरे उठो जी,
चुड़ैल, ये तो चुड़ैल है।
हमारी सोन पापड़ी और कोई नहीं बल्कि ये चुड़ैल चुरा कर ले जाती है।
ऐसे तो हम बर्बाद हो जाएंगे।
तुम देखते जाओ मैं क्या करती हूँ।
फिर अगले दिन मुरली की पत्नी सोन पपड़ी बनाने जाती है।
ये क्या तुम सोन पापड़ी बना रही हो? तुम्हें पता भी है कि तुम्हारे हाथ की बनी सोन पापड़ी खाकर दस्त लग जाते हैं।
बस तुम देखते जाओ।
फिर रात होने पर सोन पापड़ी चुराने के लिए चुड़ैल आ जाती है और सोन पापड़ी को चुरा कर ले जाती है।
ये बच्चों सोन पापड़ी जितनी चाहे खाओ।
और फिर चुड़ैल और उसके बच्चे सारी की सारी सोन पापड़ी खा जाते हैं।
माँ, मेरे पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है, मुझे दो नंबर जाना है। माँ, मेरे भी पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है, मुझे भी नंबर दो जाना है।
अरे ये क्या, मेरे पेट में गुड़गुड़ क्यों हो रही है? लगता है मुझे भी नंबर दो जाना पड़ेगा। आहा।
और वो सभी दो नंबर जाकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और उसकी सोन पापड़ी कभी नहीं चुराते।